आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया है एक लिफ्ट ए नोट त्वरण से ऊपर की ओर जा रही है। लिफ्ट में एक चिकना आनत तल जुड़ा हुआ है, जो क्षैतिज से theta कोण बनाया हुआ है। आनत तल के आधार पर लंबाई L है। यदि इस कण को आनत तल के ऊपरी सिरे से छोड़ा जाए तो तल की तली तक आने में उसे कितना समय लगेगा? तो यहाँ पर कह क्या रहा है कि देखो, हमारा ये ए नोट से हमारी लिफ्ट ऊपर की तरफ़ जा रही है और यहाँ पर एक आनत तल है जो कि theta कोण है, यहाँ पर L लंबाई इसके आधार का है और यहाँ पर क्या करते हैं कि यहाँ से छोड़ा गया और यहाँ तक आने में इसे कितना समय लगा ये ज्ञात करना हमें। तो देखो, जब ए त्वरण से हमारी ऊपर की तरफ़ जा रही है तो होगा क्या कि हमारा ये है जो हमारा यहाँ पर ब्लॉक है, मतलब कि गुटका है, उस पर एक छद्म बल कार्य करेगा एफ एफ यहाँ पर क्या है, छद्म बल, छद्म बल जो कि विपरीत दिशा में लगेगा, जितने त्वरण से ऊपर की ओर जा रही है उतने ही त्वरण से नीचे की ओर हमारा बल लगेगा। तो एफ बराबर हमारा क्या हो जाएगा, M into A naught. M यहाँ पर गुटके का द्रव्यमान है। अब यहाँ पर देखो ये बल हो गया, एक और बल है यहाँ पर जो कि गुरुत्वीय त्वरण है, उसके कारण आएगा, मतलब गुरुत्वाकर्षण बल है, तो वो हो जाएगा हमारा m इंटू जी। तो एक और बल लग रहा है m इंटू जी, तो नीचे की तरफ हमारे कुल बल कितने हो गए, m इंटू जी। अब देखो इसके दो घटक होते हैं, एक तो हमारा क्षैतिज होता है, एक यहाँ पर ये तल के लंबवत होता है। तो क्षैतिज वाला क्या कर रहा है, इसे त्वरण प्रदान कर रहा है और तल के लंबवत वाला इसे घर्षण बल प्रदान कर रहा है। तो यहाँ पर देखो आनत तल तो हमारा चिकना है, तो मतलब कि ये वाला बल तो हमारे फिलहाल काम का नहीं है, लेकिन ये देखो अगर ये हमारा theta एंगल है, theta कोण है यहाँ पर, तो ये कितना हो जाएगा, ये 90 माइनस theta है और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा theta कोण, ठीक है। तो ये F का और mg का, F प्लस mg कुल फोर्स कितना हो गया है, देखो नीचे की तरफ हमारा कुल फोर्स हो गया F प्लस mg। तो F प्लस mg का एक घटक तो इस तरफ है और एक घटक इस तरफ है, तो ये वाला घटक कितना होगा, F प्लस mg का कोस, और ये वाला घटक कितना होगा, F प्लस mg का साइन घटक, साइन theta. इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो ये इसके तल के क्षैतिज में जो बल लग रहा है वो कितना होगा, F plus M G sine theta, ये बल लग रहा हमारा। तो इसे मैं कह देता हूँ एफ डैश। तो एफ डैश हमारा या फिर एफ डैश बराबर एफ की जगह क्या रख सकता हूँ, एम ए नोट, और ये एम जी है तो एम यहाँ से कॉमन ले लिया तो जी प्लस ए नोट और ये साइन theta. इसका मतलब क्या है, यहाँ पर देखो ये तो हमारा द्रव्यमान है, ये हो गया हमारा त्वरण, मतलब कि इतना त्वरण इसे मिल रहा है नीचे की तरफ जाने में। तो जैसे कि हमारा एक पिंड गति कर रहा है, ए त्वरण से हमारा गति करता है, तो उसे यहाँ तक पहुंचने में समय कितना लगेगा। मान लो कि ये त्वरण इससे गति कर रहा है तो यहाँ पर समीकरण लगा सकता हूँ मैं किसकी, न्यूटन की।
तो न्यूटन की समीकरण वो क्या कहती है कि हमारा जो दूरी है s बराबर वो प्रारंभिक वेग यू टी कितना समय लगा प्लस का हाफ़ ए यहाँ पर त्वरण की बात करता है और टी यहाँ पर समय की बात करता है, तो हाफ़ ए टी स्क्वायर। तो ये समीकरण होती है, मतलब कि इसने एस दूरी तय की, ए त्वरण से यहाँ पे चल रहा था, प्रारंभिक वेग यहाँ पे ज़ीरो है, तो ये प्रारंभिक वेग मान लिया कि यू है यहाँ पर और टी समय इसे लगा यहाँ तक पहुँचने में, तो कुल दूरी इसे कितनी लगी, ये वाले समीकरण यहाँ से ज्ञात कर लेते हैं। तो कुल दूरी इस समीकरण से ज्ञात कर लेते हैं। तो अब ऐसे ही इसकी बात करते हैं, तो ये अगर L है तो आनत तल की लंबाई कितनी होगी, देखो ये वाला यहाँ से देखो, ये होता है कोस theta, कोस theta बराबर कितना होता है, आधार बटा कर्ण। तो आधार हमारा कितना है, L बटा कर्ण, तो मतलब कि कर्ण की बात कर रहे हैं, आनत तल की बात कर रहे हैं, तो कर्ण हमारा कितना हो गया, L बटा कोस theta, L बटा कोस theta. तो अब इस समीकरण का उपयोग करने वाले हैं। देखो यहाँ पर त्वरण हमें कितना मिल गया, G plus A naught sine theta, हमें दूरी भी मिल गई L कोस theta, केवल समय निकालना हमें। तो यहाँ से देखो हमें दूरी मिल गई है, तो यहाँ पर दूरी रख रहा हूँ एल कोस theta बराबर यू, प्रारंभिक वेग अगर इसकी बात करूँ तो प्रारंभिक वेग ये स्थिर था उस समय, तो ऊपरी सिरे से छोड़ा गया था। देखो यहाँ पर कह रहा है कि ऊपरी सिरे से छोड़ा गया था, तो प्रारंभिक वेग हमारा जीरो हो गया, तो यहाँ पर मैं जीरो रख सकता हूँ, तो ये जीरो हो गया गुना टी प्लस का हाफ जी कितना लग रहा है, जी देखो इस तरफ हमारा कितना लग रहा है, G plus G plus A naught और ये साइन theta है, मतलब कि इतना त्वरण लग रहा है, और टाइम हमें कितना लग रहा है वो हमें ज्ञात करना है, मतलब समय कितना लग रहा है वो ज्ञात करना है। तो यहाँ से देखो अब समीकरण को हल करेंगे तो हमारा t को एक तरफ रख लेता हूँ मैं, तो t बराबर यहाँ पर देखो टू को इस तरफ मल्टीप्लाई किया तो टू एल बटा कोस theta, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, g plus A naught sine theta है, तो यहाँ पर लिख देता हूँ g प्लस का ए नोट साइन theta. तो ये हो गया हमारा क्या, t समय। तो कितना समय लगेगा, टू एल बटा cos theta g plus A naught sine theta. तो ये हमारा अंतिम उत्तर होगा। इसे आनत तल की पूरी यहाँ से और यहाँ तक आने में जितना समय लगा वो ये होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।